ओम श्री गनीशाय नवहां वागर्था विवसंप्रिक्तव वागर्था प्रतिपत्तव जगतः पितरव अंदे पारवते परमेश्वरव श्रीमत भागवत महापुरान अस्टम इसकंध द्वादस अध्याय मोहिनी रूप को देखकर महादेवजी का मोहित होना ओम नमो भगवते वासुदेवाय श्री बादराय निरुवाचा ब्रिशद्ध्वजो निशम्मीदं योसिदरूपे नदानवान मोहित्वा सुरगनान हरिहिसोमम अपाययत ब्रिशमारुहिय गिरिशह सर्वभूत गणएर ब्रितहा सहदेव्यायय योद्रस्टुम यत्रास्ते मधुसूद नहा श्री सुकदेव जी कहते हैं परिक्षित जब भगवान संकर ने यह सुना कि श्री हरी ने इस्त्री का रूप धारन करके अशुरों को मोहित कर लिया और देवताओं को अमरित पिला दिया तब वे सती देवी के साथ बैल पर सवार हो समस्त भूत गणों को लेकर वहां गए जहां भगवान मध सूदन निवास करते हैं भगवान स्री हरी ने बड़े प्रेम से गवरी संकर भगवान का स्वागत सत्कार किया वे भी सुख से बैठ कर भगवान का सम्मान करके मुश्कुराते हुए बोले स्री महादेव जी ने कहा समस्त देवों के आराध्य देव आप विश्वव्यापी जगदीश्वर एवं जगद स्वरूप हैं समस्त चराचर पदार्थों के मूल कारण एश्वर और आत्मा भी आप ही हैं इस जगद के आदी अंत और मध्य आप से ही होते हैं परन्तु आप यदि आप आदी मध्य और अंत से रहित हैं आपके अभिनासी सुरूप में द्रस्टा द्रिश्य भोगता और भोग का भेद भाव नहीं है वास्तों में आप सत्य चिनमात्र ब्रंभ ही हैं कल्यान कामी महात्मा लोग इस लोग और पर लोग दोनों की आसकती एवं समस्त कामनाओं का परित्याग करके आपके चरण कमलों की ही आराधना करते हैं आप अम्रिता स्वरूप समस्त प्राक्रित गुनों से रहित सोक की छाया से भी दूर स्वयम परिपूर्ण ब्रंभ हैं आप केवल आनंद स्वरूप हैं आप निर्भीकार हैं आप से भिन कुछ नहीं हैं परन्तु आप सबसे भिन हैं आप विश्व की उत्पत्ती इस्थिती और प्रलय के परम कारण हैं। आप समस्त जीवों के सुभा सुभ कर्म का फल देने वाले स्वामी हैं। परंतु यह बात भी जीवों की अपेक्षा से ही कही जाती है। वास्तों में आप सबकी अफेक्षा से रहित अनपेक्ष हैं स्वामीन कार्य और कारण द्वाइत और अद्वाइत जो कुछ है वह सब एक मात्र आप ही हैं ठीक वैसे ही जैसे आभूसनों के रूप में इस्थिद सुवर्ण और मूल सुवर्ण में कोई अंतर नहीं हैं लोगों ने आपके वास्तविक स्वरूप को न जानने के कारण आप में नाना प्रकार के भेद भाव और विकल्पों की कल्पना कर रखी है यही कारण है कि आप में किसी प्रकार की उपाधी न होने पर भी गुणों को लेकर भेद की प्रतीती होती है प्रभो कोई कोई आपको ब्रम्भ समझते हैं तो दूसरे आपको धर्म कहकर वरणन करते हैं इसी प्रकार कोई आपको प्रकृति और पुरुष से परे परमेश्वर मानते हैं तो कोई बिमला उतकर्षणी ज्याना क्रिया योगा प्रवी सत्या इसाना और अनुग्रहा इन नव सक्तियों से युक्त परम पुरुष तथा दूसरे कलेश कर्व आज के बंधन से रहित पूर्वजों के भी पूर्वज अभिनासी पूरुष विशेश के रूप में मानते ह प्रभो मैं ब्रम्भा और मरीज आदिरिशी जो सत्वगुन की स्रिष्टी के अंतरगत हैं जब आपकी बनाई हुई स्रिष्टी का भी रहस्य नहीं जान पाते तब आपको तो जान ही कैसे सकते हैं फिर जिनका चित माया ने अपने वस में कर रखा है और जो सरवदा रजो गुनी और तमो गुनी कर्मों में लगे रहते हैं वे असुर और मनुष से आदि तो भला जानेंगे ही क्या प्रभो आप सरवात्मक एवं ज्ञान स्वरूप हैं इसलिए वायू के समान आकास में अद्रिष से रहकर भी आप संपूर्ण चराचर जगत में सदा सरवदा विद्यमान रहते हैं तथा इसकी चेष्टा, इस्थिती, जन्म, नास, प्राणियों के कर्म एवं संसार के बंधन मोक्ष सभी को जानते हैं प्रभो आप जब गुणों को स्विकार करके लेला करने के लिए बहुत से अवतार ग्रहन करते हैं तब मैं उनका दर्षन करता ही हूँ अब मैं आपके उस अवतार का भी दर्षन करना चाहता हूँ, जो आपने इस्त्री रूप में ग्रहन किया था जिससे दैत्यों को मोहित करके आपने देवताओं को अमरित पिलाया है स्वामिन, उसी को देखने के लिए हम सब आए हैं, हमारे मन में उसके दर्षन का बड़ा कवतूहल है स्री सुगदेव जी कहते हैं, जब भगवान संकर ने विश्नु भगवान से यह प्राथना की, तब वे गंभीर भाव से हसकर संकर जी से बोले स्री विश्नु भगवान ने कहा संकर जी, उस समय अमरित का कलस दैत्यों के हाथ में चला गया था अतहा देवताओं का काम बनाने के लिए और दैत्यों का मन एक नए कवतूहल की और खिंच लेने के लिए ही मैंने वह इस्त्री रूप धारन किया था देव सिरो मने आप उसे देखना चाहते हैं इसलिए मैं आपको वह रूप दिखाऊंगा परन्तु वह रूप तो कामी पुर्सों का ही आदर निये है क्योंकि वह काम भाव को उत्तेजित करने वाला है श्री सुगदेव जी कहते हैं इस तरह कहते कहते विश्णु भगवान वहीं अंतर धान हो गए और भगवान संकर सती देवी के सास चारों और द्रिष्टी दवडाते हुए वहीं बैठ रहे बैठे रहे इतने में ही उन्होंने देखा कि सामने एक बड़ा सुन्दर उपवन है उसमें भाति भाति के ब्रिक्ष लग रहे हैं जो रंग बिरंगे फूल और लाल लाल कॉपनों से भरे पूरे हैं उन्होंने यह भी देखा कि इस उपवन में एक सुन्दरी इस्त्री गेंद उच्छाल उच्छाल कर खेल रही है वह बड़ी ही सुन्दर सारी पहने हुए है और उसकी कमर में करधनी की लड़ियां लटक रही है गेंद के उच्छालने और लपक कर पकड़ने से उसके इस्तन और उन पर पड़े हुए हार हिल रहे हैं ऐसा जान पड़ता था मानों इनके भार से उसकी पतली कमर पकपक पर तूटते तूटते बच जाती है वह अपने लाल लाल पलवों के समान सुकुमार चर्णों से बड़ी कला के साथ ठुमुक ठुमुक चल रही थी उच्छता हुआ गेंद जब इधर उधर च्छलक जाता था तब वह लपक कर उसे रोक लेती थी इससे उसकी बड़ी बड़ी चंचल आँखें कुछ उद्विग्न सी हो रही थी उसके कपोलों पर कानों के कुंडोलों की आभा जगमगा रही थी और घुंगराली काली काली अलकें उन पर लटक आती थी जिससे मुख और भी उलसित हो उठता था जब कभी साड़ी सरक जाती और केसों की बेणी खुलने लगती तब अपने अत्यन्त सुकुमार बाएं हाथ से वह उन्हें संभाल संभाल लिया करती उस समय भी वह दाहिने हाथ से गेंद उचाल उचाल कर सारे जगत को अपनी माया से मोहित कर रही थी गेंद से खेलते खेलते उसने तनिक सलज भाव से मुश्कुरा कर तिरची नजर से संकर जी की और देखा बस उनका मन हाथ से निकल गया वे मोहिनी को निहारने और उसकी चितवन के रस में डूब कर इतने बिहुबल हो गए कि उन्हें अपने आप की भी सुधी नहीं रही फिर पास बैठी हुई सती और गणों की तो याद ही कैसे रहती एक बार मोहिनी के हाथ से उचल कर गेंद थोड़ी दूर चला गया वे भी उसी के पीछे दोड़ी उसी समय संकर जी के देखते देखते वायू ने उसकी जीनी सी सारी करधनी के साथ ही उड़ा ली मोहिनी का एक अंग एक एक अंग बड़ा ही रुचिकर और मनोरम था जहां आखें लग जाती लगी ही रहती यहीं नहीं मन भी वहीं रमण करने लगता उसको इस दसा में देखकर भगवान संकर उसकी और अत्यंत आक्रिष्ट हो गए उन्हें मोहिनी भी अपने प्रति आसक्त जान पड़ती थी उसने संकर जी का विवेक छीन लिया वे उसके हाव भावों से कामातुर हो गए और भगवान के भवानी के सामने ही लज्जा छोड़कर उसकी और चल पड़े मोहिनी वस्त रहेन तो पहले ही हो चुकी थी संकर जी को अपने और आते देख बहुत लज्जित हो गई वह एक ब्रक्ष से दूसरे ब्रक्ष की आड में जाकर छिप जाती और हसने लगती परन्तु कहीं ठाहरती नहीं थी भगवान संकर की इंद्रिया अपने वस में नहीं रही वे काम वस हो गए थे अतहरा हथिनी के पीछे हाथी की तरह उसके पीछे पीछे दव्डणे लगे उन्होंने अत्यंत वेग से उसका पीछा करके पीछे से उसका जुड़ा पकड लिया और उसकी इच्छा नहोने पर भी उसे दोनों भुजाओं में भरकर हुर्दय से लगा लिया जैसे हाथी हथिनी का आलिंगन करता है वैसे ही भगवान शंकर ने उसका आलिंगन किया वह इधर उधर खिसक कर छुडाने की चेश्टा करने लगी इसी छीना जप्ती में उसके सिरके बाल विखर गए वास्तों में वह सुंदरी भगवान की रचिव हुई माया ही थे इससे उसने किसी प्रकार संकर जी के भुज़ पास से अपने को छुणा लिया और बड़े वेग से भागी भगवान संकर भी उन मोहिनी वेश धारी अदभूत कर्मा भगवान विश्णू के पीछे पीछे दड़ने लगे उस समय ऐसा जान पड़ता था मानू उनके सत्रू काम देव ने इस समय उन पर विजय प्राप्त कर ली है कामुक हथनी के पीछे दड़ने वाले मदोनमत हाथी के समान वे मोहिनी के पीछे पीछे दड़ रहे थे यद्य भगवान संकर का बीरी अमोग है फिर भी मोहिनी की माया से वह इस खलित हो गया भगवान शंकर का बीर्य प्रथवी पर जहां-जहां गिरा वहां-वहां सोने चादी की खाने बन गई परिक्षित नदी, सरोवर, परवत, वन और उपवन में एवं जहां-जहां रिशि मुनी निवास करते थे वहाँ वहाँ मोहिनी के पीछे पीछे भगवान संकर गए थे परिच्छित बीरिपात हो जाने के बाद उन्हें अपने इस्मिती हुई उन्होंने देखा कि अरे भगवान की माया ने तो मुझे खुब छकाया वे तुरंट उस दुखद प्रसंग से अलग हो गए इसके बाद आत्म स्वरूप परमात्मा भगवान की यह महिमा जानकर उन्हें कोई आश्चर नहीं हुआ वे जानते थे कि भला भगवान की सक्तियों का पार कौन पा सकता है भगवान ने देखा कि भगवान शंकर को इससे बिशाद या लज्जा नहीं हुई तब वे पुरुष सरेर धारन करके फिर प्रकट हो गए और बड़ी प्रसंता से उनसे कहने लगे स्री भगवान ने कहा देव सिरो मने मेरी इस्त्री रूपनी माया से बिमोहित होकर भी आप स्वयम ही अपने निष्ठा में इस्चित हो गए यह बड़े ही आनंद की बात है मेरी माया अपार है वह ऐसे ऐसे हाव भाव रचती है कि अज तेंद्री पुरुष तो किसी प्रकार उससे छुटकारा पाही नहीं सकते भला आपके अत्रिक्त ऐसा काउन पूरुष है जो एक बार मेरी माया के फंदे में फंस कर फिर स्वयम ही उससे निकल सके यद जब मेरी यह गुनमई माया बड़ो बड़ो को मोहित कर देती है फिर भी अब यह आपको कभी मोहित नहीं करेगी क्योंकि स्रिष्टी आज के लिए समय पर उसे सोभित करने वाला काल मै ही हूँ इसलिए मेरी इच्छा के विप्रेत वह रजो गुन आज के स्रिष्टी नहीं कर सकती स्री सुकदेव जी कहते हैं परिक्षित इस प्रकार भगवान विष्णों ने भगवान संकर का सत्कार किया तब उनसे विदा लेकर एवं परिक्रमा करके वे अपने गणों के साथ कैलास को चले गए भरत वन्स सिरो मने भगवान संकर ने बड़े बड़े रिशियों की सभा में अपनी अरधांगनी सती देवी से अपने विष्णों रूप की अंसभूता माया मै मोहिनी का इस प्रकार बड़े प्रेम से वरणन किया देवी तुमने परम पुर्ष परमेश्वर भगवान विष्णों की माया देखी देखो यों तो मैं समस्त कला कुशल विद्या आदिका स्वामी और सुतंत्र हूँ फिर भी उस माया से विवस होकर मोहित हो जाता हूँ फिर दूसरे जीव तो परतंत्र है ही अताव वे मोहित हो जाएं इसमें कहने ही कि क्या बात है इसमें क्या कहना है जब मैं एक हजार वर्ष की समाधी से उठा था तब तुमने मेरे पास आकर पूँचा था कि तुम किसकी उपासना करते हो वे यही साक्षा सनातन पूरुस हैं न तो काल ही इन्हें अपनी सीमा में बान सकता है और न वेद ही इनका वर्णन कर सकता है इनका वास्तविक सुरूप अनंत और अनिर्वचनी है स्री सुकदेव जी कहते हैं प्रिय परिख्षित मैंने विश्णु भगवान की यह आईश्वर्य पूर्ण लीला तुमको सुनाई जिसमें समुद्र मंथन के समय अपनी पीठ पर मंदराचल धारन करने वाले भगवान का वर्णन है जो पूरुस बार बार इसका कीरतन और स्रमन करता है उसका उद्योग कभी और कहीं निश्फल नहीं होता क्योंकि पवित्र कीरती भगवान के गुन और लीलाओं का गान संसार के समस्त कलेश और परिश्रमों को मिटा देने वाला है दुष्ट पूरुसों को भगवान के चरन कमलों की प्राप्ति कभी नहीं हो सकती वे तो भगत्ति भाव से युक्त पूरुस को ही प्राप्त होते हैं इसी से उन्होंने इस्त्री का माया मैं रूपधारन करके दैत्यों को मोहित किया और अपने चरण कमलों के सरनागत देवताओं को समुद्र मंथन से निकले हुए अमृत का पान कराया केवल उन्ही की बात नहीं चाहे जो भी उनके चरणों की सरन ग्रहन करे वे उसकी समस्त का मनाय पूर्ण कर देते हैं मैं उन्हों प्रभू के चरण कमलों में नमस्कार करता हूं हरी हिसारणम स्री कृष्णारपानामस्तू